हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme C25 के डेवलपर ऑप्शन के बारे में। सो गाइस, Developer Options आप लोग Realme C25 में किस टाइप से इनेबल करेंगे वीडियो में बात करें, क्योंकि जब भी आप लोग कोई भी नया डिवाइस परचेस करते हैं तो उस टाइम पे आप लोग के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन जो है हमें इनेबल करना पड़ता है। और डेवलपर ऑप्शन करना मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे फीचर्स जो है हमें डेवलपर ऑप्शन में देखने को मिलते हैं। सो टॉपिक की बात करें, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सबसे पहले आप लोग को डेवलपर ऑप्शन इनेबल करने के लिए सेटिंग में चले जाना है। यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग का, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग मेरे फ़ोन में देख सकते हैं कि यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन यहाँ आ चुका है, ठीक है ना। अगर आप लोग के फ़ोन में यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा है तो बैक करें, उसके बाद अबाउट फ़ोन में क्लिक करें। यहाँ पे आप लोगों को वर्जन एंड बिल्ड नंबर पे लगभग छः से सात बार टैप करना है, तब आप लोग के फ़ोन में एक पासवर्ड बोलेगा, तो जो लॉक की स्क्रीन में पासवर्ड रहेगा वो पासवर्ड डाल देना है। आप लोग के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन जो रहता है इनेबल हो जाता है। उसके बाद एडिशनल सेटिंग में जाएंगे, यहीं पे जो है आप लोग को डेवलपर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहीं पे आप लोग को जो है सारे के सारे डेवलपर सेटिंग्स देखने को मिल जाते हैं। सो इस टाइप से आप लोग अपने Realme C25 में जो है डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं। सो टॉपिक जो था कवर हो चुका है। आगे चल के आप लोग को किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप लोग हमें कमेंट्स करके बता दीजिएगा। Jai Mata Di.